पॉंटा साहिब में सोंवार को बारिश के साथ आये तुफान से एक विशालकाय पेड़ जमीदोज हो गया हलांकि इससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन पेड़ के नीचे खड़ी दोकारें क्षतिग्रस्त हो गई है जानकारी के अनुसार गुलद्वारा पॉंटा साहिब के पास पारकिंग सल में दशकूंद पुराना आम का पेड़ गिर गया बेशक बारिश होने से लोगों ने गर्मी से राहत की सांस ली है लेकिन निकासी नहोने से पाने सडकों पर खड़ा हो गया है जिसके चलते लोगों को परिशानी का भी सामना करना पड़ रहा है और बरसाद से निवतने के लिए की गई नगर परिशद की तेयारियों की भी पोल खुल गई है हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए पॉंटा साहिब से दीरे चोपड़ा अभी कॉल करें फेब फ्रेम 72066-82066 या 8988-89882